Hello students, I am Manasvi welcoming you all in Motions Academy. बच्चों, जैसे कि आपको पता है, हम वर्ब के टाइप्स पढ़ रहे थे, उसमें मैं आपको फाइनाइट और नॉन फाइनाइट वर्ब के टाइप को शुरू करवा चुकी थी। फाइनाइट में हमने पूरा एक फ्लो चार्ट बना के देखा था कि फाइनाइट वर्ब को भी क्लासीफाई किया हमने किसमें, मेन वर्ब और ऑक्सिलरी वर्ब में, और मेन वर्ब को हमने फर्दर क्लासीफाई किया किस बेसिस पे, ऑब्जेक्ट के बेसिस पे। और हमने दो इसके टाइप्स देखे, ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब, और उसको किस बेसिस पे क्लासीफाई किया गया उसी से उसका डेफिनेशन डिराइव हुआ। हमने ट्रांजिटिव वर्ब को क्या बोला कि ऐसी वर्ब जो अपने बाद में ऑब्जेक्ट लेती हैं। इंट्रांजिटिव वर्ब को क्या बोला, जो अपने बाद में डायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं लेती, प्रीपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट ले सकती हैं। तो बच्चों चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास। तो लास्ट क्लास में हमने कुछ इस तरह का फ्लो चार्ट देखा था। हमने डिवाइड किया था वर्ब को फाइनाइट नॉन फाइनाइट में। नॉन फाइनाइट वर्ब को हमने क्लासीफाई किया जिरंड में, इन्फिनेटिव में, पार्टिसिपल में। अगर नाउन की तरह वर्ब को यूज़ करना है तो हम जिरंड या इन्फिनेटिव की फॉर्म में करते हैं। अगर एज ए एडजेक्टिव यूज़ करना है तो हम पार्टिसिपल की फॉर्म में करते हैं। उसके बाद में मेन वर्ब की तो मैंने अभी आपसे बात करी ही ली। ऑक्सिलरी वर्ब में हम देखेंगे मॉडल वर्ब, हम देखेंगे बी फॉर्म ऑफ वर्ब, हम देखेंगे हैव फॉर्म ऑफ वर्ब और डू फॉर्म ऑफ वर्ब। तो यहाँ पे हमने शुरुआत कर दी थी ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव के कॉन्सेप्ट से। आज जो हमें देखना है वो देखना है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव के एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेनेशन। तो चलिए चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ। तो बच्चों ये स्लाइड मैंने आपको लास्ट क्लास में भी दिखाई थी। तो अब देखिए यहाँ पे आपको गिवन सेंटेंस में हर एक वर्ड का पार्ट ऑफ स्पीच आइडेंटिफाई करना है। जब आप पार्ट ऑफ स्पीच आइडेंटिफाई कर लें और जब आप उसमें ये पता लगा लें कि वर्ब कौन सी है, उसके बाद में आप ये पता लगाएंगे कि गिवन वर्ब ट्रांजिटिव है कि नहीं है। अगर वो वर्ब आपकी ट्रांजिटिव हो तो पता लगाइए इसके बाद में सिंगल ऑब्जेक्ट आया है, डबल ऑब्जेक्ट आया है, what और हुम, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कॉन्सेप्ट यहाँ पे आप अपना चेक कीजिए। तो यहाँ पे आप पहले इन सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए, उसके बाद में ही वीडियो को प्ले कीजिएगा। तो चलिए बच्चों शुरू कीजिए। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट सेंटेंस है जिसकी बात हमने लास्ट क्लास में भी की थी, क्या है, Maya sent candy from Switzerland. अब यहाँ पे माया क्या है, सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट की जगह पे क्या आ सकता है, नाउन और प्रोनाउन। माया क्या है, नाउन है। कैसे पहचाना, हु से क्वेश्चन बनाया। क्या क्वेश्चन था, who sent candy from Switzerland. Answer में क्या आया, माया। अब यहाँ पे देखिए बच्चों, नेक्स्ट आपकी क्या है, वर्ब है। वर्ब कोई अपना सब्जेक्ट जो एक्शन परफॉर्म करता है या होने का सेंस, यहाँ पे एक्शन परफॉर्म करने का सेंस है, कुछ भेजने का सेंस है, तो यहाँ पे सेंट यूज़ किया गया है। ये आपकी किस तरह की वर्ब है, रेगुलर या इरेगुलर? ये ईडी लग के बनी है? नहीं, ये आपकी इरेगुलर वर्ब है। इसका सेकेंड और थर्ड पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म सेम रहता है, वही सेंट। ये यहाँ पे पास्ट सिंपल टेंस है वर्ब की सेकंड फॉर्म। आगे देखना, सेंट, सेंट से अब क्वेश्चन पूछना है व्हाट और हुम से।
आगे नहीं देखना है। अभी देखो मैंने आगे देखने से भी क्यों मना किया बच्चों कि देखो ऐसे नहीं देखना कि सेंट के बाद में देखो डायरेक्ट कैंडी दिया है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट दिया है, बीच में प्रीपोजिशन नहीं आया तो सेंट ट्रांजिटिव वर्ब हो गया। इस तरह पहचानना नहीं सिखाया मैंने आपको। व्हाट और हुम बना के आप क्वेश्चन बना के और फिर चेक कीजिए, हो सकता है कि ये इनट्रांजिटिव वर्ब हो और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट देके इसमें कोई ग्रामेटिकल एरर कर रखी हो, तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए आप। चलिए सेंट से क्वेश्चन पूछते हैं, क्या कैंडी आगे दिख रहा है, व्हाट से पूछूं कि हुम से? कैंडी लिविंग है कि नॉन लिविंग? चॉकलेट को बोलते हैं नॉन लिविंग है, तो क्वेश्चन किससे पूछेंगे? व्हाट से। तो माया सेंट व्हाट, माया ने क्या भिजवाया, तो माया सेंट व्हाट के आंसर में आया कैंडी, राइट। तो यहाँ पे जो सेंट है ये किस तरीके की वर्ब हो गई, ये हो गई ट्रांजिटिव वर्ब। और ये जो कैंडी है ये ऑब्जेक्ट है, लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है कि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, तो बच्चों ये किस तरह का ऑब्जेक्ट है, ये आपका है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, क्योंकि आपकी एक नॉन लिविंग चीज़ है। अब फ्रॉम स्विट्ज़रलैंड क्या है, तो यहाँ पे देखिए सेंट, सेंट से वर्ब से जाके क्वेश्चन पूछना है फ्रॉम वेयर, ठीक है, वेयर का आंसर दे रहा है, भिजवाया तो है लेकिन कहाँ से, भिजवाया तो है लेकिन कहाँ से, तो ये फ्रॉम स्विट्ज़रलैंड ये है एडवर्ब ऑफ प्लेस, वर्ब के बारे में एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन बता रहा है। अब देखना यहाँ पे सेंट से मैंने क्या बताया, कुछ कुछ बच्चे पूछेंगे, बोल ma'am preposition plus object, preposition plus object मिल गया तो आप इसको ऑब्जेक्ट बोलिए ना, मैं केवल स्विट्ज़रलैंड को ऑब्जेक्ट बोलूँगी, किसका, इस फ्रॉम, इस फ्रॉम प्रीपोजिशन का, राइट। मैं स्विट्ज़रलैंड को ऑब्जेक्ट बोलूँगी इस फ्रॉम प्रीपोजिशन का, लेकिन फ्रॉम स्विट्ज़रलैंड, फ्रॉम वेयर का आंसर आ रहा है बच्चों, प्रीपोजिशन प्लस वेयर का। अगर ये सेंट, अगर मैं इसको आप कई कई बच्चे बोलना चाहेंगे कि ये फ्रॉम स्विट्ज़रलैंड के लिए तो ये इंट्रांजिटिव हो गया, नहीं, मैंने इंट्रांजिटिव का क्या कॉन्सेप्ट बताया था, इंट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव में मैंने बताया था प्रीपोजिशन प्लस व्हाट और प्रीपोजिशन प्लस हुम, इन दो के ही आंसर आने चाहिए। प्रीपोजिशन प्लस वेयर वहाँ पे नहीं लिखवाया। अच्छा वेयर कहाँ पे लिखवाया है, मैंने बोला था कि आप दो डब्ल्यू एच वर्ड छोड़ दो, आप कौन कौन से छोड़ोगे, आप हु और ये सॉरी तीन डब्ल्यू एच वर्ड छोड़ दो, हु। मैंने आपको बताया था बच्चों कि आप तीन डब्ल्यू एच वर्ड छोड़ दीजिए। कौन कौन से तीन डब्ल्यू एच वर्ड, हु हो गया, व्हाट हो गया और हुम हो गया। उनको छोड़ के जो भी डब्ल्यू एच वर्ड बने, वर्ब का आंसर उनसे पूछेगा, गिवन जो आंसर होगा वो वर्ड आपका एडवर्ब हो जाएगा। तो सेंड से क्वेश्चन पूछा कि कहाँ से भेजी गई है, फ्रॉम वेयर, तो फ्रॉम वेयर का आंसर आया फ्रॉम स्विट्जरलैंड। तो ये जो फ्रॉम स्विट्जरलैंड है ये पूरा आपका प्लेस के बारे में बता रहा है और वर्ब के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है, वर्ब के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, एडवर्ब हो गया, और प्लेस के बारे में बता रहा है तो एडवर्ब ऑफ प्लेस हो गया। इतनी चीज़ आपको आई होप इस सेंटेंस से क्लियर हो गई होगी। तो मैंने क्या पढ़ा, माया आपका सब्जेक्ट नाउन है, सेंट आपकी वर्ब वर्ब है, किस तरह की वर्ब है, ट्रांजिटिव वर्ब है। इसका ऑब्जेक्ट क्या है, कैंडी। कैंडी किस तरह का ऑब्जेक्ट है आपका, इसका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है और फ्रॉम स्विट्जरलैंड ये है एडवर्ब ऑफ प्लेस। तो इस तरह आपको हर सेंटेंस का डाइसेक्शन करके हर एक पार्ट ऑफ स्पीच को आइडेंटिफाई करना है। नेक्स्ट देखिए, my mother took me to the zoo last week. तो मेरी मदर लास्ट वीक मुझे जू लेके गई। अब यहाँ पे माय मदर क्या है, सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट के जगह पे पूरी ग्रामर में दो ही चीज़, कौन कौन सी, नाउन या आपका प्रोनाउन। और जो माय मदर है ये आपका नाउन है, हु का आंसर दे रहा है, who took me to the zoo last week, answer में आया माय मदर। तो माय मदर क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। बच्चों मेरे साथ साथ इसको लिखते जाइएगा, टैली करते जाइएगा कि जो जो आपने लिखा है वो सही लिखा है कि नहीं लिखा। तो माय मदर क्या हो गया, सब्जेक्ट। अब ये टुक है, ये क्या है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, इरेगुलर वर्ब है। तो इसकी फॉर्म किस तरह चलती है, इसकी फॉर्म चलती है बच्चों टेक, टुक और टेकन। टुक सेकेंड फॉर्म है, टेकन थर्ड फॉर्म है। तो ये जो टुक है इरेगुलर वर्ब है। अब ये वर्ब की बात कर ली तो ट्रांजिटिव और इनट्रांजिटिव की बात करते हैं, तो इसको पहचानते हैं। तो टिक से, टुक से जाके क्वेश्चन पूछेंगे हु या व्हाट से। तो यहाँ पे देखना, टुक हुम, लेके गई किसको, तो टुक हुम, हुम के आंसर में आएगा मी, मुझे लेके गई। तो यहाँ पे ये जो टेक वर्ब का सेकंड फॉर्म टुक है, इसने हुम का आंसर दिया मी से। तो ये जो टुक है ये किस तरह की वर्ब हो गई, ट्रांजिटिव वर्ब हो गई। और ये जो मी है ये इसका ऑब्जेक्ट है। ये जो टुक ले जाने का एक्शन है वो किस पे हो रहा है, मुझ पर हो रहा है, तो इसको बोलते हैं एक्शन का ट्रांसफर ऑब्जेक्ट पर होना। और ये जो मी है ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है कि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, तो बच्चों ये है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, लिविंग है, होम का आंसर दे रहा है। ये हमारी लास्ट क्लास के सारे कॉन्सेप्ट थे जिनको हम एग्जाम्पल्स के थ्रू ब्रश अप कर रहे हैं। अब यहाँ पे देखना, ये मी तक तो समझ में आ गया, to the, to the zoo, अब ये टू क्या है, प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आता है, तो ये जू क्या है, प्रोजेक्ट है, सॉरी यहाँ पे टू क्या है, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्ट आता है। और ये जू है ये आपका क्या है, नाउन है, ऑब्जेक्ट की जगह पे नाउन या प्रोनाउन दो चीजें आ सकती हैं। तो यहाँ पे ये जू क्या है, आपका नाउन है, प्लेस का नेम है। अच्छा लास्ट वीक, अब इसका पार्ट ऑफ स्पीच क्या है, एक वर्ड और लास्ट वीक लिखा हुआ है, तो बच्चों ये है आपका एडवर्ब ऑफ टाइम। वर्ब का एक्शन कब हुआ, वर्ब का एक्शन बताने वाला समय है ये लास्ट वीक। कैसे पहचाना, वर्ब से जाके क्वेश्चन पूछा व्हेन, लेके गई लेकिन कब, उस व्हेन का आंसर आया। वर्ब से जाके क्वेश्चन पूछा व्हेन और आंसर में क्या मिलता है, वर्ब को डिफाइन कर रहा है इसलिए एडवर्ब, और टाइम के बारे में बता रहा है इसलिए एडवर्ब ऑफ टाइम। तो लास्ट वीक क्या हो गया, एडवर्ब ऑफ टाइम। मैं फिर से सारी चीज़ें एक बार रिवाइज कर रही हूँ।
माय मदर सब्जेक्ट, सब्जेक्ट की जगह पे ये क्या है, नाउन है। टुक है इर्रेगुलर ट्रांजिटिव वर्ब, मी क्या है आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, टू क्या है आपका प्रीपोजिशन, जू क्या है आपका नाउन, और लास्ट वीक क्या है आपका adverb of time. I hope ये सारी चीज़ें इस सेंटेंस से रिलेटेड आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, Mark pass Joseph his cigarette. Mark एक पर्सन का नाम है, पास किया तो ये एग्जाम में पास करने वाला पास नहीं है, ये है किसी चीज़ को हम किसी दूसरे पर्सन को देते हैं वो वाला पास। तो मार्क ने पास की जोसेफ को उसकी सिगरेट। तो यहाँ पे देखिएगा बच्चों, सिगरेट का स्पेलिंग देख लीजिएगा, सिगरेट का स्पेलिंग बहुत सारे बच्चे गलत लिखते हैं, तो ये देख लीजिएगा। मार्क सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, नाउन या प्रोनाउन। नाउन को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, हु और व्हाट से क्वेश्चन बना के। तो हु से क्वेश्चन बनाया, क्यों बनाया, क्योंकि मार्क आपका लिविंग आपका सब्जेक्ट है। और यहाँ पे क्वेश्चन फ्रेमिंग किस तरह से होगी, मार्क को हटा दो, इसकी जगह हु लगा दो, पूरा सेंटेंस बोलो, who pass Joseph his cigarette, किसने पास की, आंसर में मिल जाएगा मार्क ने पास की। तो Mark passed Joseph his cigarette, Mark subject हो गया, पास ईडी लगा है, ईडी लगा है तो क्या हो गया, आपकी रेगुलर वर्ब हो गई। अब चेक करो कि ट्रांजिटिव है कि इनट्रांजिटिव है, तो पास से क्वेश्चन पूछो, पास हुम, पास से क्वेश्चन पूछना है, वर्ब से क्वेश्चन पूछना है हुम का। मैं हुम क्यों ले रही हूँ, हुम इसलिए लिया क्योंकि आगे जोसेफ मुझे एक लिविंग पर्सन दिख रहा है, लिविंग का आंसर हुम से आता है। तो पास हुम, हुम के आंसर में आया जोसेफ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा मैंने पास व्हाट, पास तो किया लेकिन क्या, क्या पास किया, तो आंसर में आया हिज सिगरेट। तो क्या देखा मैंने, ये पास रेगुलर आपकी वर्ब तो थी ही, उसके साथ साथ ये डबल ऑब्जेक्ट लेने वाली ट्रांजिटिव वर्ब है। डबल ऑब्जेक्ट में जो जोसेफ है वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है क्योंकि लिविंग है, और जो हिज सिगरेट है वो आपका किस तरह का ऑब्जेक्ट है, वो आपका नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट है जिसको आप क्या कहते हो, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो जोसेफ इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और सिगरेट क्या हो गया आपका, इसका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। ये हिज क्या है, हिज पॉजेसिव एडजेक्टिव है, ये इस सिगरेट के लिए यहाँ पे यूज़ हुआ है। आई होप सारे पार्ट ऑफ स्पीच आपको अच्छे से क्लियर हुए होंगे। टीवी का भी कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरह जो ट्रांजिटिव वर्ब है वो क्या लेती है, आपका, आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लेती है, मतलब नॉन लिविंग। किस तरह ट्रांजिटिव वर्ब आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट लेती है कि लिविंग। किस तरह आपकी जो ट्रांजिटिव वर्ब है वो दोनों ऑब्जेक्ट लेती है, दैट इज नॉन लिविंग और लिविंग। बच्चों एक चीज़ मैं आपको बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट यहाँ पे और बता दूं कि ट्रांजिटिव वर्ब जब डबल ऑब्जेक्ट लेगी तो किस ऑब्जेक्ट को पहले रखेगी, हमेशा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले रखा जाता है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बाद में रखा जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि हम प्रेफरेंस लिविंग चीज़ों को देते हैं, नॉन लिविंग चीज़ों को नहीं। तो इस चीज़ को एक बार राइट डाउन कर लीजिएगा।
When transitive verb takes double object, we use direct object after indirect object. और इसी को अगर एक फॉर्मूला बना के मैं शॉर्ट में लिखना चाहूँ तो मैं क्या लिख सकती हूँ कि टीवी, टीवी मतलब टेलीविजन नहीं, ट्रांजिटिव वर्ब, ठीक है, transitive verb plus indirect object I D O, ठीक है, प्लस डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ये सीक्वेंस रहता है बच्चों। तो यहाँ पे नोट लगा के ये चीज़ आप मेंशन कर लीजिएगा, ठीक है। ये एक इसका शॉर्ट फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया, इतना सब कुछ लिखने का किसी का मन ना हो तो ये लिख लीजिएगा, बस आपको चीज़ें समझनी है कैसे होती हैं, तो प्लीज़ राइट इट डाउन। तो देखो बच्चों, अब चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ वापस। यहाँ पे सारे सेंटेंस आपको क्लियर हो गए, चलो नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पे भी कुछ मैंने सेंटेंस दिए हैं आपको, आप वैसे ही करेंगे, part of speech write down करेंगे, देखेंगे कि टीवी है कि आईटीवी है, तो प्लीज़ do it. तो चलिए बच्चों, अगर आपको ये द के बाद में चीज़ें क्लियर नहीं हैं तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। The mouse ate the cheese लिखा हुआ है बच्चों, चीज़, C H W S E. यहाँ पे द के बाद में माउस लिखा हुआ है, एम ओ यू एस ई। यहाँ पे द के बाद में कैट लिखा हुआ है, सी ए टी। यहाँ पे द के बाद में ऑल लिखा है, ओ डब्ल्यू एल, ठीक है। अब यहाँ पे देखना क्या पैटर्न है, subject plus verb plus direct object, ठीक है। तो यहाँ पे डी ओ का पैटर्न है यहाँ पे, तो यहाँ एक मिनट, यहाँ पे जो पैटर्न है वो क्या है, subject plus transitive verb plus, ये डी ओ भूल जाइए आप, केवल ऑब्जेक्ट यहाँ पे कीजिए कि subject plus verb plus object का पैटर्न यहाँ पे है। तो क्या पैटर्न है, हर एक सेंटेंस को देख लेते हैं। द माउस, माउस यहाँ पे क्या है, सब्जेक्ट है। कैसे पता लगाया, हु से क्वेश्चन बना के, हु एट द चीज, तो आंसर में क्या आया, माउस। तो the mouse ate the cheese. अब एट किस तरह की वर्ब है, आपकी इरेगुलर वर्ब है, ईडी लग के आपका इसका सेकंड और थर्ड फॉर्म नहीं बना है। तो किस तरह बनता है, इसकी फॉर्म चलती है ईट, एट और ईटन। तो यहाँ पे हो गया, यहाँ पे एट। अब एट आपका ट्रांजिटिव एक इंट्रांजिटिव क्वेश्चन बनाते हैं व्हाट या हुम से। तो यहाँ पे एट व्हाट, माउस ने क्या खाया, तो माउस ने क्या खाया, चीज़ को खाया। अब यहाँ पे एट क्या हो गया, आपका ट्रांजिटिव वर्ब हो गया, और द चीज़ क्या हो गया, आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। अब यहाँ पे नेक्स्ट देखिएगा, the cat eat the mouse, तो द कैट सब्जेक्ट, सब्जेक्ट की जगह पे नाउन, एट आपकी इरेगुलर ट्रांजिटिव वर्ब, और एट हुम किसको खाया, तो यहाँ पे हो गया द माउस। तो यहाँ पे द माउस क्या है, आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। अब नेक्स्ट देखिएगा, द आउल सब्जेक्ट, सब्जेक्ट की जगह पे नाउन है, एट इरेगुलर ट्रांजिटिव वर्ब। अब इरेगुलर ट्रांजिटिव वर्ब है तो एट हुम, तो एट का आंसर किससे आया, हुम का आंसर में क्या आया, द कैट। तो यहाँ पे जो द कैट है ये आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। नेक्स्ट देखिए, Henry shot the owl, Henry ने शॉट किया मतलब कि गोली मार दी किसको, आउल को। अब हेनरी क्या है, subject, who shot the owl, answer आया हेनरी। तो हेनरी क्या है, मेरा सब्जेक्ट है। अब यहाँ पे जो शॉट है ये किस तरह की वर्ब है, इरेगुलर वर्ब है। अब इरेगुलर वर्ब है तो ट्रांजिटिव है कि इनट्रांजिटिव वर्ब है, तो यहाँ पे देखना, तो ये आपका किस तरह की वर्ब है, ये है आपकी ट्रांजिटिव वर्ब। कैसे पता लगाया, शॉट हुम, किसको गोली मारी, तो यहाँ पे आंसर आया शॉट हुम, हुम का आंसर द आउल, तो द आउल कैसा है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। आई होप ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। ये क्या है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट पैटर्न है, ये सारे कुछ इसके एग्जाम्पल हैं। हम वही कर रहे हैं कि ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव वर्ब को पहचानने की कोशिश, व्हाट और हुम से क्वेश्चन बना रहे हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को यहाँ पे मेंशन कर रहे हैं। तो आई होप जैसे जैसे मैंने बताया आपने राइट डाउन कर लिया होगा बच्चों। तो चलिए चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। बच्चों कहीं पे भी आपको लिखने में कोई भी प्रॉब्लम आए तो वहीं पे वीडियो पॉज किया करो और जैसे जैसे मैं बता रही होती हूँ वहाँ पे लिख लिया करो, ठीक है। ये नहीं कि मैम तो इसमें लिख नहीं रही हैं, हमें यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, तो मैं डायरेक्ट आपको बताती जा रही हूँ, राइट करने का काम आप करते रहो। तो नेक्स्ट यहाँ पे देखना वही है सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, यहाँ पे मैंने मेंशन कर ही दिया है कि कहाँ पे स-, कौन सब्जेक्ट है, कौन वर्ब है और कौन आपका ऑब्जेक्ट है। आपको बस क्या करना है, आपको बस आइडेंटिफाई करना है कि जो यहाँ पे लिखा है सही लिखा है कि नहीं लिखा, जो ये वर्ब है ये आपकी ट्रांजिटिव है भी कि नहीं है, और अगर ट्रांजिटिव है तो इसने बाद जो ऑब्जेक्ट लिया है वो आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है कि इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। तो चलिए बच्चों फटाफट से इसको नोट डाउन कर लीजिए।
अब देखिए हमारी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं हम। तो यहाँ पे बच्चों देखो, ये वही पैटर्न है जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको लिखवाया, क्या कि अगर वर्ब डबल ऑब्जेक्ट लेती है तो आप इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले लिखेंगे और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बाद में। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिविंग होते हैं, डायरेक्ट नॉन लिविंग होते हैं। तो देखना एक एग्जाम्पल यहाँ पे लिखा है क्या, he gave his teacher an apple, उसने अपनी टीचर को क्या किया, एक एप्पल दिया। तो ही क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, और जो आपका गेव है वो आपकी इरेगुलर ट्रांजिटिव वर्ब है। तो गेव, गेव हुम, किसको दिया, तो किसको दिया, हिज टीचर, अपनी टीचर को दिया। तो जो हिज टीचर है ये आपका कैसा है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। और गेव what, क्या दिया, तो क्या दिया, एन एप्पल। तो एन एप्पल जो है आपका वो है आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। I hope ये एग्जाम्पल आपको क्लियर होगा होगा। तो यहाँ पे देखना, याद क्या करना है आपको, remember in this pattern the order of the object may be switched like this. अब देखो ऑर्डर स्विच करना है, ऑर्डर स्विच करने का मेरा मतलब क्या है, आपको डायरेक्ट पहले लिखना है और इनडायरेक्ट बाद में लिखना है। तो कैसे लिखेंगे आप, क्या इसमें चेंजेस होगा। तो बच्चों हमेशा ध्यान रखना, अगर आपको डायरेक्ट पहले लिखना है और इनडायरेक्ट बाद में लिखना है तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पहले प्रीपोजिशन आप लगाते हो। और कौन सा प्रीपोजिशन लगाना है, तो सुटेबल प्रीपोजिशन लगाना है जो उस सेंटेंस के मीनिंग को कंप्लीट कर दे। अब वहाँ पे वो सेंटेंस पढ़ के हमें पता चल जाएगा कि यहाँ पे मुझे कौन सा प्रीपोजिशन लगाना है। तो यहाँ पे आप ये चीज़ समझे कि अगर ऑर्डर स्विच करना है तो भले ही आप करो, लेकिन चेंज क्या आ गया, इसके आपके ट्रांजिटिव वर्ब के बाद में डायरेक्ट ऑब्जेक्ट तो आ गया, लेकिन जब आप इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट इसके बाद लिखेंगे तो अब वो क्या लेगा, अब वो आपका प्रीपोजिशन, सुटेबल प्रीपोजिशन लेगा। तो यहाँ पे देखना इसको कैसे लिखा गया है, यहाँ पे ये हाइड हो गया, मैं लिख के बताती हूँ आपको। तो एग्जाम्पल, उसी एग्जाम्पल को हम रीराइट कर रहे हैं, बस ऑब्जेक्ट का जो भी सीक्वेंस था उसको स्विच कर रहे हैं। तो he gave an apple to his teacher, यही बात हुई थी हमारी। तो यहाँ पे जो ही है ये आपका सब्जेक्ट है, गेव आपका इरेगुलर ट्रांजिटिव वर्ब है। अब गेव क्या, गेव what, तो ये आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, देखिए यहाँ पे बच्चों डायरेक्ट ऑब्जेक्ट पहले आ गया है, तो ये आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट पहले आ गया है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बाद में लिया है। तो जैसे ही इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को बाद में लिया, उससे पहले एक सुटेबल प्रीपोजिशन मैंने इंट्रोड्यूस करवाया और उसके बाद में आपने क्या लिखा है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो ये चीज़ भी मेंशन कर लीजिएगा, शॉर्ट में लिख रहे हैं तो नॉट लगा के एक बॉक्स बना के लिख लीजिए। क्या लिखना है आपको यहाँ पे कि जब भी आपको कोई भी ट्रांजिटिव वर्ब है जो कि डबल ऑब्जेक्ट लेने वाली है, अगर आप डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को पहले लिख रहे हैं तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को ऑब्वियसली बाद में, तो क्या लगाएंगे, एक सुटेबल प्रीपोजिशन और प्लस आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इसको आप बॉक्स में बंद कर लीजिएगा। तो प्लीज़ राइट इट डाउन। अब देखिए बच्चों, चलते हैं अपनी स्लाइड की तरफ वापस। अब यहाँ पे देखना, सेम एक और एग्जाम्पल दिया मैंने, लुइसा एक पर्सन का नेम है, थ्रू उसने फेंका, थ्रू आपकी किस तरह की वर्ब है, इरेगुलर वर्ब है, थ्रो थ्रू थ्रोन, इस तरह इसकी फॉर्म चलती है। तो थ्रू किया, क्या थ्रू किया, threw what, threw what, what के आंसर में आया the ball, तो बॉल आपका व्हाट के आंसर में है, नॉन लिविंग है, किस तरह का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो ये जो थ्रू करने का एक्शन है, फेंकने का एक्शन है, ये किस पर हो रहा है, बॉल पर हो रहा है। तो देखो ट्रांजिटिव वर्ब अपना एक्शन ट्रांसफर करती हैं ऑब्जेक्ट पर। नेक्स्ट देखिए, लुइसा ड्रॉप्ड हर हैट, तो लुइसा ने अपनी हैट गिरा दी, तो ड्रॉप करने का एक्शन ऑब्जेक्ट पर हो रहा है। ट्रांजिटिव वर्ब अपना एक्शन ट्रांसफर करती है। ये जो वर्ब है ये आपकी रेगुलर ट्रांजिटिव वर्ब है। रेगुलर क्यों बोला, क्योंकि ईडी लग के इसका सेकंड फॉर्म बना है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए ड्रॉप्ड what, तो ड्रॉप्ड what, what का आंसर आया हर हैट, और ये व्हाट का आंसर आ रहा है आपका नॉन लिविंग चीज़ है, तो किस तरह का ऑब्जेक्ट हो गया आपका, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया। I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। Please write down this. अब देखिए बच्चों नेक्स्ट, तो यहाँ पे जो मैं अभी आपको बताती जा रही हूँ, मैंने आपको क्या बताया, तो बच्चों मैंने क्या बताया, देखो मैं different example, different pictorial representation से आपको टीवी और आईटीवी कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इतना एम्फेसिस इस पे कर रहे हैं। बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं क्या टीवी और क्या आईटीवी। तो यहाँ पे देखना वही है subject verb direct object pattern. तो she ate eat what a hot dog, तो ईट एट what, what का आंसर आया डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो गया a hot dog. Dog noun है और हॉट डॉग गर्म कुत्ता नहीं है बच्चों, एक डिश होती है ये। तो यहाँ पे देखना जो हॉट है ये डॉग, ये जो हॉट डॉग है ये पूरी एक डिश का नाम है, ठीक है, गर्म कुत्ता ऐसा कुछ नहीं है। आर्टिकल है ए, आर्टिकल किसके लिए आते हैं, नाउन के लिए ही आते हैं। तो I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट देखते हैं, तो यहाँ पे देखना the boy threw the ball, तो थ्रू what the ball, तो थ्रू किस तरह की वर्ब है आपकी, इरेगुलर ट्रांजिटिव वर्ब है। ये जो the ball है ये किस तरह का ऑब्जेक्ट है, ये आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। ओके नेक्स्ट देखिए, Subject plus verb plus indirect object और प्लस डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ये पैटर्न तो मैंने आपको बता ही दिया। तो यहाँ देखते हैं some actions verb में ऑल्सो टेक इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट वाले। अब देखना यहाँ पे इनडायरेक्ट का पैटर्न तो मैं आपको बता चुकी हूँ कि भाई क्या इनडायरेक्ट मतलब कि लिविंग ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पे देखना कुछ वर्ब के एग्जाम्पल बताएं, जैसे गिव, गिव का तो मैंने अभी आपको बताया, ठीक है। इस तरह मेक से भी बनते हैं, ठीक है, और इसी तरह ब्रिंग से भी बनते हैं इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के एग्जाम्पल। ये सारी आपकी क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब हैं। नेक्स्ट देखिए, जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल डायरेक्ट देख लीजिए, yesterday my lab partner lent me his lecture note notes. तो यहाँ पे क्या बोला है कि कल जो मेरे लैब पार्टनर हैं उन्होंने मुझे उधार दिए, लेंड किए अपने लेक्चर नोट्स, जो लेक्चर नोट्स थे वो मुझे उन्होंने लेंड किए, उधार दिए, मतलब एक बार कॉपी करने के लिए दिए। तो यहाँ पे देखना जो लैब पार्टनर है ये क्या है, सब्जेक्ट लेंट है, ये आपकी क्या है, किस तरह की वर्ब है, आपकी ट्रांजिटिव वर्ब है। लेंड हुम, किसको दिए, तो मुझे दिए, तो आंसर में मी आया। किस तरह का ऑब्जेक्ट है, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट। और लेंट से ही क्वेश्चन पूछा व्हाट, क्या दिया, तो आंसर में आया his lecture notes. तो ये क्या है, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, डी ओ से लिखा है, और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को आई ओ से लिखा है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे देखना क्वेश्चन बनाया, यहाँ पे टू हुम नहीं, टू हुम नहीं, ठीक है, ये यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे टू हुम नहीं, केवल किससे क्वेश्चन बनेगा, हुम, हुम से बनेगा। अगर बच्चों टू लगा दिया तो क्या हो जाएगा, ये तो I T V हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे भी व्हाट से क्वेश्चन बनाया है, ठीक है, तो आंसर में आया नोट्स, और यहाँ पे जब हुम से क्वेश्चन बनाया तो आंसर में क्या आया, मी, ठीक है, ये चीज़ समझे आप। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, अब इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का तो पूरा कॉन्सेप्ट मैं आपको पढ़ाई चुकी हूँ, तो ये स्लाइड बस आप एक बार देख लीजिए क्या लिखा है इसमें। देखिए यहाँ पे लास्ट वाला एग्जाम्पल देखिए, Carol gave the time table to Julie. तो कैरोल गेव, कैरोल ने दिया, क्या दिया, gave what, the time table. और यहाँ पे देखना डायरेक्ट ऑब्जेक्ट पहले लिखा है, इनडायरेक्ट बाद में, तो एक सुटेबल प्रीपोजिशन लगाया है टू, तो गेव टू हुम, तो गेव टू जूली। आप ये ध्यान रखेंगे, ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है बच्चों। अब देखो एक और चीज़ होती है कि कुछ वर्ब अपने ऑब्जेक्ट, ये जो इसका ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट को आपको क्वालिफाई करना है, इस ऑब्जेक्ट को आपको क्वालिफाई करना है। इस ऑब्जेक्ट को क्वालिफाई कौन करता है, ऑब्जेक्ट को क्वालिफाई करते हैं एडजेक्टिव, क्योंकि ऑब्जेक्ट की जगह क्या आते हैं, नाउन या प्रोनाउन। अच्छा, जब एडजेक्टिव क्वालिफाई कर रहा है तो इस एडजेक्टिव को हमने क्या लगाया है, बाद में लगाया है। तो एक कॉन्सेप्ट मैंने क्या सीखा यहाँ पे कि ऑब्जेक्ट के एडजेक्टिव ऑब्जेक्ट के बाद आते हैं। अब देखते हैं कैसे एडजेक्टिव है, क्या हो रहा है यहाँ पे। तो the girl, सब्जेक्ट, ठीक है, द गर्ल लेफ्ट, उसने छोड़ दिया, द गर्ल लेफ्ट क्या छोड़ दिया, द डोर ओपन, तो लेफ्ट व्हाट, क्या छोड़ दिया, द डोर, ठीक है। और डोर को कैसे छोड़ दिया, डोर कैसा है, दरवाज़ा कैसा है, दरवाज़ा खुला हुआ है, तो डोर के लिए ओपन क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। लेकिन यहाँ पे डोर से पहले नहीं लगाया मैंने इस एडजेक्टिव को। यूजुअली मैंने क्या पढ़ा है, नाउन को जब आपके एडजेक्टिव क्वालिफाई करते हैं तो नाउन के पहले लगते हैं, लेकिन यहाँ पे हमने नाउन के बाद लगाया है। रीज़न क्या है, क्योंकि ये जो नाउन है ये ऑब्जेक्ट की जगह पे है, तो आप जब भी ऑब्जेक्ट की जगह पे आपका नाउन आए और आपके, आपको उसके लिए एडजेक्टिव लिखना है तो नाउन के बाद। तो पैटर्न क्या चला, subject plus verb plus direct object plus आप यहाँ पे ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट की जगह एडजेक्टिव भी लिख सकते हैं। I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, तो प्लीज़ राइट इट डाउन। ये भी बच्चों इसी तरह है, जैसे कि I found this book, I found what, what this book, और दिस बुक कैसी, मैंने पाया इस बुक को, कैसा, I find मैं पाता हूँ, कैसा पाता हूँ, इंटरेस्टिंग पाता हूँ, तो बुक कैसी है, इंटरेस्टिंग है। तो देखना एडजेक्टिव ऑब्जेक्ट के बाद में। अब देखना Maria dyed her hair, Maria ने अपने हेयर पे डाई किया, कलर किया। अब उसके हेयर कैसे हैं, ऑरेंज, तो ऑरेंज क्या है आपका, एडजेक्टिव है ऑब्जेक्ट के बाद। यहाँ देखना ट्रेसी कीप्स हर रूम, अब देखो Tracy keeps her room clean, तो ट्रेसी रखती है अपना कमरा कैसा, साफ, तो कीप, कीप what क्या रखती है, रूम, रूम को क्या रखती है, क्लीन रखती है, तो रूम कैसा है, क्लीन है, तो क्लीन रूम के बाद एडजेक्टिव बन के किसका, रूम का। I hope ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। तो डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न है बच्चों। अब यहाँ पे indirect verb, sorry intransitive verb है, इंट्रांजिटिव वर्ब का कॉन्सेप्ट ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ। इसमें मैंने आपको क्या बताया, preposition plus what, preposition plus whom. तो इससे क्वेश्चन बना के देखेंगे और आंसर में आपको प्रीपोजिशन प्लस what के आंसर में गिवन प्रीपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट मिलता है, तो आपका जो वर्ब है ये किस तरह का हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा इंट्रांजिटिव वर्ब। तो यहाँ पे इसकी बात हम कर चुके, डायरेक्ट एग्जाम्पल यहाँ पे देखते हैं। तो देखना यहाँ पे क्या लिखा है कि एक पर्सन है, इसको एक बच्चा है जिसको बॉल कैच करने को बोला गया, लेकिन उसने कैच नहीं किया और इसने क्या बोला कि भाई मैं एक्शन को अपने ऊपर नहीं लेता क्योंकि मैं क्या हूँ, इंट्रांजिटिव वर्ब हूँ। अब ट्रांजिटिव वर्ब में मैंने बार बार आपको क्या बताया था कि जो ट्रांजिटिव वर्ब होती हैं वो एक्शन को ट्रांसफ़र करती हैं ऑब्जेक्ट पर, लेकिन इंट्रांजिटिव वर्ब ऐसा कुछ नहीं करती हैं।
अब बच्चों मैंने एक चीज़ बताई थी आपको कि इंट्रांजिटिव वर्ब जरूरी नहीं है प्रीपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट ले, वो वहीं पे ख़त्म हो जाएगा, सेंटेंस अपने आप में कंप्लीट माना जाएगा। जैसे कि my dog, my dog died, मेरा एक कुत्ता है वो मर गया। अब जब मैंने बोला माई डॉग डाइड, ये अपने आप में कंप्लीट सेंटेंस है, आपके दिमाग में ऐसा क्वेश्चन नहीं छूटा कि हाँ क्या मर गया और किसको मर गया, ऐसा कोई क्वेश्चन what और हुम से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपके दिमाग में बना नहीं। तो यहाँ पे जो डाइड है ये आपका आईटीवी है, सेंटेंस यहीं तक आपका कंप्लीट है। तो यहाँ पे आप इस चीज़ को समझे कि कैसे इंट्रांजिटिव वर्ब में मैंने आपको जो चीज़ बताई थी कि क्या कि ज़रूरी नहीं है कि प्रीपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट आए, इंट्रांजिटिव वर्ब में भी सेंटेंस कंप्लीट हो जाता है। तो इसको आप फटाफट से लिख लीजिए। नेक्स्ट देखिए बच्चों, इंट्रांजिटिव वर्ब। अब यहाँ पे जो एग्जाम्पल मैंने लिखा है वही आप देखिए, द पायरेट्स लाफ्ड हार्टली। तो जो द पायरेट्स हैं वो क्या है, सब्जेक्ट है, और लाफ्ड आपकी क्या है, रेगुलर वर्ब है, और लाफ्ड के बाद में जो हार्टली लिखा है, एल वाई दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे एडजेक्टिव है, लेकिन आपको तो बच्चों इस एग्जाम्पल को देखिए, द पायरेट्स लाफ्ड हार्टली। तो जब पायरेट्स हैं वो सब्जेक्ट हैं, हु से रिप्लाई कर रहे हैं कि हु लाफ्ड हार्टली, तो आंसर में आया द पायरेट्स। और लाफ्ड किस तरह की वर्ब है, आपकी रेगुलर वर्ब है, ईडी लग के बना है। और ये हार्टली क्या है, ये एडवर्ब है, किसका आंसर दे रहे हैं, हाउ का आंसर दे रहे हैं। देखो कैसे बनाएंगे, लाफ्ड हाउ, हंसे कैसे, कहते हैं ना दिल खोल कर हंसना या फिर मंद मंद मुस्काना या फिर अपनी कहते हैं कि मुंह बंद करके हंसना, तो तरीका क्या है हंसने का। तो ये जो हार्टली है ये लाफ वर्ब के बारे में ही एक एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है, और इस एडिशनल इंफॉर्मेशन को एडवर्ब से बोलते हैं हम, और ये मैनर बता रहा है, तरीका बता रहा है, इसलिए एडवर्ब ऑफ मैनर। ये समझ में आया आपको। तो कोई भी इस हार्टली को ऑब्जेक्ट नहीं समझेगा, ये नहीं सोचेगा कि नहीं लाफ्ट के बाद में देखो हार्टली आ गया, ऑब्जेक्ट आ गया, तो हार्टली मेरा क्या हो जाएगा, ट्रांजिटिव वर्ब। ऐसे पढ़ाया मैंने, बिल्कुल ऐसे नहीं पढ़ाया, हर एक, हर एक पार्ट ऑफ स्पीच को आपको कॉन्सेप्चुअली आइडेंटिफाई करना बताया है मैंने। तो यहाँ पे लाफ्ट आपकी क्या है, रेगुलर वर्ब है, और आपका क्या है, हार्टली क्या है, एडवर्ब ऑफ आपका मैनर है। नेक्स्ट देखिए ट्रांजिटिव वर्ब में देखो डिफरेंस देखो, द पायरेट्स, ठीक है। अच्छा पायरेट्स क्या होते हैं, समुद्री लुटेरे। फाउंड, उनको क्या मिला, द ट्रेजर, खजाना मिला। तो फाउंड से क्वेश्चन पूछेंगे फाउंड व्हाट, ठीक है, तो आंसर में क्या आया, द ट्रेजर। और ट्रेजर आपका व्हाट का आंसर दे रहा है, आपका नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट है, किस तरह का ऑब्जेक्ट, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इसको बोलेंगे। तो आपको आई होप ये टीवी और आईटीवी का कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। तो यहाँ पे बच्चों टीवी और आईटीवी कॉन्सेप्ट के साथ में प्रैक्टिस सेशन को पूरा कंप्लीट करने के बाद में ये लेक्चर मैं यहीं पे वाइंड अप करती हूँ। नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे हम अपनी वर्ब के अदर टाइप्स के साथ में। तो तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहिए, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद।